Be a part of powerful digital news network नवी मुंबई नेटवर्क तो सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पानी के लिए बेल आइकन कर जरूर क्लिक करें पनवेल और उरन तालुका की अंतरगर पांच जुलाई को 62 नए कोरोना पॉजिटिव मरीजों के साथ कोरोना पॉजिटिव मरीजों का कुल आखड़ा बढ़कर 1262 तक पहुँच चुका है वही एक्टिव केसों की संख्या 540 तक पहुच चुकी है आज पनवेल ग्रामिड के लिए ये रहा कि 49 कोरोना पॉजिटिव मरीज कोरोना मुक्त होके डिस्चार्ज कर दिये गए और इसके साथ कोरोना मुक्त व्यक्तियों की संख्या में हुआ इज़ाफा और आखड़ा पहुचा 699 तुछ लिए ग्राफिक की मादम से समझाने की कोशिश करते हैं कि पनवेल ग्रामिड में आज कितने कोरोना पॉजिटिव मरीज कहा कहा से पाए गए आदाई से दो, आजिवली से एक, आकुरली से एक, बंबावी से एक, बारवाई से एक, भोकरपाडा से एक, देरवली से एक, दिघाटी से चार, गवहान से नौ, कानपोली से एक, करंजाडे से एक, खानावडे से एक, शिवकर से एक, सूखापूर से एक, उल्वे से तीन उसरली से एक, वाजे से तीन, देवत से एक, विचुम्वे से कुल पांच कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या दर्फ की गई तो चलिए अब ग्राफिक के मादिम से समझाने की कोशिश करते हैं कि उरन तालुका के अंतरगर्द कहां कहां पाए गए कोरोना संक्रमित मरीज तो चलिए अब ग्राफिक के मादिम से समझाने की कोशिश करते हैं कि कहां कहां से मरीज कोरोना मुक्तों के डिश्चार्ज हुए सबसे पहले बढ़ते हैं कुडावे की तरफ कोरोना मुक्त होकर डिश्चार्ज किया गया दुखत घटना बता दे कि आज उरन ग्रामिन से उरन के रहिवासी की कोरोना संक्रमट से मौत के साथ कोरोना संक्रमट से मृत्यू का कुल आकड़ा बढ़कर 23 तक पहुच चुका है तो चलिए अब डालते हैं आकड़ों पनाजर कोरोना से मृत्यू का आकड़ा दर्स किया गया एक ब्योरु रिपोर्ट नवीमबे नेटवर्क